स्वागत है प्यारे बच्चों, आज हम मेरे पिताजी इस पाठ का स्वाध्याय देखेंगे। प्रश्न एक, सूचना के अनुसार कृतियाँ कीजिए। क, निम्नलिखित शब्दों को पढ़कर उनके लिए पाठ में प्रयुक्त विशेषताएं लिखिए। एक, जूता, उत्तर काला। दो, पजामा, उत्तर ढीला। तीन, अचकन, उत्तर खूब फबने वाली। चार, टोपी, उत्तर दुपल्ली। ख, संयुक्त परिवार संबंधी अपने विचार लगभग छः से आठ पंक्तियों में लिखिए। उत्तर, भारतीय संस्कृति में प्राचीन काल से संयुक्त परिवार की परंपरा रही है। संयुक्त परिवार में माता पिता, भाई बहन के अतिरिक्त ताऊ चाचा, उनके विवाहित पुत्र भी सम्मिलित होते हैं। इन परिवारों में व्यक्ति से अधिक महत्व परिवार को दिया जाता है। आज के बदलते सामाजिक परिवेश में संयुक्त परिवार की परंपरा टूट रही है। संयुक्त परिवार में जहाँ बच्चों का लालन पालन और मानसिक विकास अच्छी तरह होता है, वहीं वृद्ध लोगों का जीवन भी बच्चों के साथ शांतिपूर्वक व्यतीत होता है। आज जब अधिकतर महिलाएं कामकाजी होती है, तब संयुक्त परिवार का महत्व और बढ़ जाता है। माँ की अनुपस्थिति में बच्चे शिशुगृह में रहने के स्थान पर दादा दादी आदि के साथ ममतापूर्ण वातावरण में रहकर अच्छे संस्कार सीख सकते हैं। अगला प्रश्न है, सूचना के अनुसार कृतियाँ कीजिए। एक, संजाल। परिच्छेद में प्रयुक्त भाषाएं और बोलियाँ। उत्तर, ब्रजभाषा, संस्कृत, उर्दू, अवधी। प्रश्न दो, अपना व्यक्तित्व समृद्ध करने के लिए अलग अलग भाषाओं का ज्ञान उपयुक्त होता है, इस पर अपने विचार लिखिए। उत्तर, किसी भी व्यक्ति के व्यक्तित्व के विकास में भाषा का बड़ा महत्व होता है। भाषा वह माध्यम है जिसके द्वारा मनुष्य की अपने समाज में पहचान बनती है। अलग अलग भाषाओं का ज्ञान होने से हम अलग अलग मानव समाजों की संस्कृति के बारे में जान सकते हैं। न केवल अपने देश के बारे में बल्कि पूरे विश्व में कब कहाँ क्या क्या हुआ इसकी जानकारी भी हम रख सकते हैं। उन देशों के साहित्य के माध्यम से उनके इतिहास, धर्म, संस्कृति आदि के बारे में जान सकते हैं। विभिन्न क्षेत्रों का समुचित ज्ञान व्यक्ति के अंदर आत्मविश्वास बढ़ाता है। तो बच्चों, इस पाठ का स्वाध्याय यही समाप्त होता है। यह वीडियो देखने के लिए सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अगर यह वीडियो आपको हेल्पफुल लगी तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और नई वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए साथ में जो बेल आइकॉन दिया है उसे प्रेस करना ना भूलें।